हेलो फ्रेंड्स सभी आदर्स कार्परेटिव सुसाइटी के निवेशक साथियों का हमारी इस्ट्री निवेशक चैनल पर एक बार फिट से हर विस्वागत है दोस्तों आपके लिए जो आज हम निवेशक लेकर आए हैं वह हमें तीन गंटे पहले मिली है जिसका मुकड़ा है राजिस्थान की क्रेडिट सोसाइटियों ने देजबर के निवेशकों से ठेगे बीस हजार करोड रुपए दोस्तों पूरी निवेश सुनाने से पहले आपको मैं बता दूँ कि मेरी वीडियो पर आप जो निवेश देख रहे हैं वह ओफिस्यल अपडेट है जो तीन गंटे पहले हमें दी गई है जिसको आपको सही सही जानकारी दी जाएगी कि आप किन तरीके से और किस तरीके से इन सोसाइटियों में फसे हैं जो जानकारी हम आपको देने वाले हैं वह कुछ रहस्यमी परिस्तित्यों को भी दर्शाती है जिसका जान लेना आपको जरूरी हो जाता है तो दोस्तों आईए देखते हैं कि पूरी रिपोर्ट क्या है जैपूर नरेश शर्मा राजिस्तान में नई क्रेडिट सोसाइटी अब नहीं बन सकेंगी सरकारी अधिकारियों आवां माफियों की मिली भगस से प्रदेश में बनी क्रेडिट सोसाइटी ओ दुवारा करीब 20,000 करोड रुपाय का गबन किये जाने का मामला सामने आने के बाद असोग गैलोस सरकार ने नई क्रेडिट सोसाइटी का रिजिस्ट्रेशन बंद करने का निन्डिया लिया है इसके साथ ही मिश्कर ये 387 सोसाइटियों का रिजिस्ट्रेशन रद किया जाएगा आगे खबर है कि राज्य सरकार दुवारा कराई गई जाच में सामने आया है कि सोसाइटी संचालन में पैसे की बड़ी आमद देखकर सहकारिक्ता विभाग के अधिकारियों ने पुलिस एवम परसासनिक अधिकारियों के साथ राजनेताओं के सरक्षन में माफियाओं के साथ मिलकर केरेटिस सोसाइटी बनाई थी जा दोस्तों